गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक का अध्याय अठारह, भाषा का जन्म पढ़ेंगे और समझेंगे। तो आप सभी अपनी बुक खोल लो, बुक का पेज नंबर सेवेंटी वन निकाल लो और मेरे साथ साथ आप लोग भी उसको पढ़ेंगे। अध्याय अठारह, भाषा का जन्म। जवाहरलाल नेहरू भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के लोकप्रिय नेता थे। अब जवाहरलाल नेहरू कौन थे? भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के एक लोकप्रिय नेता थे। वे एक विशिष्ट लेखक भी थे। अब क्या कह रहे हैं यहाँ पे कि वो क्या थे? लोकप्रिय नेता होने के साथ साथ क्या थे? एक विशिष्ट लेखक थे। लेखक जो लिखने का कार्य करता है, यानी वे एक लेखक भी थे। उन्होंने अपनी एक लौती बेटी इंदिरा गांधी को बहुत से सूचना प्रद पत्र लिखे थे। अब उनकी बेटी का नाम क्या था? इंदिरा गांधी। और उन्होंने अपनी बेटी को बहुत सारे पत्र लिखे थे। वे पत्र पुस्तक के रूप में संकलित हुए और वे सारे पत्र किस रूप में संकलित हुए? पुस्तक के रूप में संकलित हुए। उन्हीं पत्रों में से एक यह पत्र भी है। इसमें नेहरू जी ने भाषा के विकास का ब्यौरा दिया है। क्या दिया इसमें? भाषा के विकास का ब्यौरा दिया है। मतलब भाषा का किस प्रकार विकास हुआ, भाषा का जन्म कैसे हुआ, भाषा का विकास कैसे हुआ, इसके बारे में उन्होंने पत्र के माध्यम से अपनी पुत्री को बताया था। और यही पत्र फिर एक पुस्तक के रूप में संकलित हुए। अब उनके पत्र क्या थे? उन्होंने पत्र किसको लिखा था? नेहरू जी ने पत्र किसको लिखा था? अपनी बेटी इंदिरा को। तो जब हम किसी को संबोधित करते हैं तो पहले अगर हमसे छोटा है तो प्रिय लिखेंगे, अगर बड़ा होता है तो क्या लिखते हैं? आदरणीय। तो अब नेहरू जी की पुत्री थी तो उन्होंने क्या लिखा? प्रिय। प्रिय इंदिरा, हमें मालूम है कि जानवरों की भी कुछ बोलियां होती हैं। क्या बताया उन्होंने कि जो जानवर होते हैं उनकी भी कुछ बोलियां होती हैं, वो अपनी भाषा में कुछ न कुछ बोलते हैं, हमें समझ में नहीं आता, लेकिन उनकी अपनी एक भाषा होती है। लोग कहते हैं कि बंदरों में थोड़ी सी मामूली चीजों के लिए शब्द या बोलियां मौजूद है। अब क्या कह क्या कह रहे हैं वो कि जो बंदर है वे भी कुछ शब्द या बोलियों का इस्तेमाल करते हैं। तुमने कुछ जानवरों की अजीब आवाज़ें भी सुनी होगी, जो वे डर जाने पर और अपने भाई बंधु को किसी खतरे की खबर देने के लिए मुँह से निकालते हैं। अक्सर हमने देखा है कि कुछ जानवर, है ना तो वे या तो क्या करते हैं, या तो कोई खबर देनी होती है अपने साथी को तो वे अजीब सी आवाज़ें निकालते हैं, है ना, या डर जाने पर वे आवाज़ निकालते हैं। तो ऐसे हमने कुछ आवाज़ें सुनी होगी। शायद इसी तरह आदमियों में भी भाषा की शुरुआत हुई। अब क्या कहा नेहरू जी ने, हो सकता है ऐसे ही मनुष्यों में भी भाषा की शुरुआत हुई हो। पहले उन्हें बोलना नहीं आता होगा, धीरे धीरे कुछ इशारों में या कुछ शब्दों में, है ना, ऐसे ही उन्होंने बोलना सीखा होगा। शुरू में बहुत सीधी साधी आवाज़ें रही होगी। जब वे किसी चीज़ को देखकर डर जाते होंगे और दूसरों को उसकी खबर देना चाहते होंगे, तब वे खास तरह की आवाज़ निकालते होंगे। क्या कहा कि जब वे डर जाते होंगे और किसी को कोई सूचना देना चाहते होंगे तो एक तरह की आवाज़ निकालते होंगे। शायद इस, इसके बाद मजदूरों की बोलियाँ शुरू हुई। और क्या कहा कि हो सकता है इसके बाद मजदूरों की बोलियाँ शुरू हुई। जब बहुत से आदमी एक साथ कोई काम करते हैं तो वे मिलकर एक तरह का शोर मचाते हैं। क्या करते वे? एक तरह का शोर मचाते हैं। आपने देखा होगा कि जब बहुत सारे बच्चों, आप लोगों की एक बात, जैसे मान लो आप लोग बहुत सारे इकट्ठे हो जाते हैं, टीचर नहीं आते, तो आप लोग जो आवाज़ करते हैं, शोर करते हैं, है ना, तो वे शोर क्या होता है, आप लोगों की सबकी आवाज़ मिक्स हो जाती है, वो क्या बन जाता है, शोर बन जाता है। क्या तुमने आदमियों को कोई चीज़ खींचते या कोई भारी बोझ उठाते नहीं देखा है? क्या पूछा, क्या कभी देखा है कि नहीं देखा आप लोगों ने? देखा है। ऐसा मालूम होता है कि एक साथ हाक लगाने से उन्हें कुछ सहारा मिलता है। यानी कभी कोई भारी चीज़ें होती है तो हम, हमारे मुँह से आवाज़ निकलती है, हम जब उठाते हैं तो आवाज़ निकलती है, आह, है ना, इस टाइप से कुछ आवाज़ें आती है। यही बोलियाँ पहले पहले आदमी के मुँह से निकली होगी। और क्या कहा नेहरू जी ने कि ऐसी आवाज़ें पहले पहले कहीं ना कहीं कुछ आदमियों के मुँह से निकली होगी। धीरे धीरे और शब्द बनते गए होंगे, और धीरे धीरे क्या बनते गए होंगे, शब्द बनते गए होंगे। जैसे पानी, आग, घोड़ा, भालू। पहले शायद सिर्फ़ नाम ही थे, क्रियाएँ न थी। अगर कोई आदमी यह कहना चाहता होगा कि मैंने भालू देखा है, तो वह एक शब्द भालू कहता होगा और बच्चों की तरह भालू की तरफ़ इशारा करता होगा।
क्या करता होगा? भालू की तरफ़ इशारा करता होगा मतलब इशारा से वो बताता होगा। उस वक्त लोगों में बहुत कम बातचीत होती होगी। मतलब उस समय की बात करें जब लोगों में बहुत कम बातचीत होती होगी। धीरे धीरे भाषा तरक्की करने लगी और धीरे धीरे भाषा क्या करने लगी? तरक्की करने लगी, यानी आगे बढ़ने लगी। पहले छोटे छोटे जुमले पैदा हुए, फिर बड़े बड़े मतलब पहले क्या हुआ? छोटे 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 शब्द बने, है ना? फिर उन शब्दों से वाक्य बने। किसी जमाने में भी शायद सभी जातियों की एक ही भाषा न थी। अगर हम पुराने समय में देखें तो सभी जो इतनी भी जातियाँ हुई है, उनकी भाषा एक न थी। लेकिन कोई जमाना ऐसा ज़रूर था जब बहुत सी तरह सी तरह तरह की भाषाएँ न थी। मैं तुमसे कह चुका हूँ कि तब थोड़ी सी भाषाएँ थी, मगर बाद में उन्हीं में से प्रत्येक की कई कई शाखाएँ पैदा कर दी गई। मतलब पहले तो बहुत कम भाषाएँ थी, फिर धीरे धीरे बहुत सारी शाखाएँ पैदा कर दी गई। किनकी? उन भाषाओं की। क्या कर दी गई? शाखाएँ पैदा कर दी गई। सभ्यता शुरू होने के जमाने तक जिसका हम ज़िक्र कर रहे हैं, भाषा ने बहुत उन्नति कर ली थी। बहुत से गीत बन गए थे। भाट और गवैये उन्हें गाते थे। उस जमाने में न लिखने का बहुत रिवाज था और न बहुत किताबें थी। अब कब कुछ किस समय की बात करें? नेहरू जी बहुत पुराने समय की बात करें कि उस समय क्या हुआ करते थे? मतलब जिस समय की वो ज़िक्र कर रहे हैं उस समय बहुत कम उन्नति हुई थी भाषा की। मतलब गीत तो हुआ करते थे लेकिन लिखने का कोई रिवाज नहीं था, ना कोई किताबें थी, केवल मौखिक रूप से ही उच्चारण किया जाता था। इसलिए लोगों को अब से कहीं ज़्यादा बातें याद रखनी पड़ती थी, क्योंकि अब अब तो हमारे पास किताबें होती है, डायरियाँ होती है है ना? हम देख लेते हैं क्या है, क्या नहीं है है ना? लेकिन पहले ऐसा नहीं था। पहले उन्हें वो सारी चीज़ें याद रखनी पड़ती थी। तुकबंदी और छंदों को याद रखना ज़्यादा सरल है। यानी क्या कह रहे नेहरू जी कि जो तुकबंदी होती बातें या छंद होते थे, उन्हें याद रखना ज़्यादा सरल था। यही कारण है कि उन मुल्कों में जहाँ पुराने जमाने में सभ्यता फैली हुई थी, तुकबंदियों और लड़ाइयों के गीतों का बहुत रिवाज था। किस चीज़ का रिवाज था वहाँ? तुकबंदियों और लड़ाइयों के गीतों का रिवाज था। जो लड़ाइयाँ हुआ करती थी उनपे गीत गाया करते थे और गीतों के माध्यम से वे सारी चीज़ें याद रख लेते। जैसे आपने सुना होगा, सुना है झांसी की रानी की जो कविता है, खूब लड़ी मर्दानी, तो उसको गीत के माध्यम से गाते थे, जिससे वो सारी बातें उस समय की याद हो जाए।
भाटों और गवैयों को मरे हुए वीरों की बहादुरी के गीत बहुत अच्छे लगते थे। क्या लगते थे? बहुत अच्छे लगते थे। उस जमाने में आदमी को ज़िंदगी का खास काम लड़ना था। उस समय क्या था? आदमी का खास काम क्या था? लड़ना था। इसलिए उनके गीत भी लड़ाइयों के ही हैं। मतलब जो गीत गाते थे वो काहे के थे? लड़ाइयों के ही हैं। मतलब लड़ाइयों पर ही बने हुए गीत है। हिंदुस्तान ही नहीं, दूसरे मुल्कों में भी यही रिवाज था। केवल वो हिंदुस्तान की बात नहीं कर रहे, बल्कि दूसरे मुल्क या दूसरे देशों का भी यही रिवाज था। लिखने की शुरुआत भी बहुत मज़ेदार है। मैंने चीनी लिखावट का बयां कर चुका हूँ। अब क्या कहा कि मैं चीनी लिखावट का बयां कर चुका हूँ। सभी मुल्कों में लिखना तस्वीरों से ही शुरू हुआ होगा। जो आदमी मोर के बारे में कुछ कहना चाहता होगा, उसे मोर की तस्वीर का, तस्वीर या खा, खाका बनाना पड़ता होगा। यानी अगर वो मोर के बारे में कुछ बताना चाहता होगा तो मोर के बारे में लिखा होगा। आपने देखा होगा जब छोटे बच्चे जो नर्सरी होते हैं के जी वन के जी टू इन बच्चों को चित्रों के माध्यम से, यानी पिक्चरों के माध्यम से, चित्रों के माध्यम से उन्हें समझाया जाता है और फिर लिखना सिखाया जाता है। तो वैसे ही उसी चीज़ के बारे में नेहरू जी बता रहे हैं। हाँ इस तरह कोई बहुत ज़्यादा न लिख सकता होगा। धीरे धीरे तस्वीर सिर्फ़ निशानियाँ रह गई होगी। मतलब बाद में धीरे धीरे क्या हुआ होगा कि जो तस्वीरें होगी, वो खाली निशानी के रूप में रह गई होगी। इसके बहुत दिनों पीछे वर्णमाला निकली होगी और फिर काफ़ी समय बाद क्या निकली होगी? वर्णमाला। क्या निकली होगी? वर्णमाला, यानी वर्णों का क्रमबद्ध समूह, जिसको क्या बोलते हैं? वर्णमाला। वर्णमाला किसको बोलते हैं? वर्णों के क्रमबद्ध समूह को क्या बोलेंगे? वर्णमाला। तो क्या कह रहे हैं कि वर्णमाला निकली होगी और उसका रिवाज होगा। इससे लिखना बहुत सरल हो गया और जल्दी जल्दी तरक्की होने लगी और वर्णमाला बनने के बाद लिखना बहुत ही सरल हो गया और जल्दी जल्दी ही लिखने की तरक्की होने लगी, यानी लिखना सीख गए। पहले लिखना नहीं आता था। कैसे सीखते थे लिखना? वर्णमाला के माध्यम से। और धीरे धीरे फिर वर्णमाला से क्या क्या हो गया? लिखना सीख गए। संख्या और गिनती का निकलना बड़े ही मार्ग की बात रही होगी। संख्या और गिनती का निकलना क्या हो रही बड़े ही मार्ग की बात रही होगी। गिनती के बगैर कोई रोज़गार करने का ख्याल भी नहीं किया जा सकता था। मतलब गिनती के बिना रोज़गार रोज़गार यानी धंधा पानी। यानी अगर मान लो कोई चीज़ बेचना है, खरीदना है है ना? तो अगर गिनती नहीं आती तो हमें, हमारे लिए रोज़गार करना बड़ा मुश्किल था। रोज़गार मतलब धंधा पानी।
जिस आदमी ने गिनती निकाली वह बड़े दिमाग का यह बहुत होशियार आदमी रहा होगा। अब क्या कह रहे हैं वो कि जिसने गिनती बनाई वो बड़ा ही होशियार रहा होगा। यूरोप में पहले अंक बहुत बेढंगे थे। अब क्या कह रहे हैं कि यूरोप में जो पहले अंक थे वो कैसे थे? बेढंगे थे। रोमन अंकों को तुम जानते हो? रोमन अंक पता है तुम लोगों को कैसे होते हैं? एक से दस तक गिनती रोमन में इत्यादि। ये बहुत बेढंगे हैं और इन्हें काम में लाना मुश्किल है। आजकल हम हर एक भाषा में जिस अंक को काम में लाते लाते हैं, वे बहुत अच्छे हैं। यानी रोमन कैसे रहते हैं? जैसे फ़र्स्ट ऐसे लिखते हैं, सेकंड ऐसे लिखते हैं, थर्ड ऐसे लिखते हैं। पता है ना आप जो क्लास लिखते हो वैसे। तो वो क्या कह रहे हैं कि वो बेढंगे होते हैं। One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten आदि अंकों को कह रहा हूँ। अब क्या कह रहे हैं वो? इन अंकों को क्या कह रहे हैं कि ये अंक है, ये बहुत ही अच्छे हैं। इन्हें अरबी अंक कहते हैं। इन्हें क्या कहते हैं? अरबी अंक। कौन से अंक कहते हैं इन्हें? अरबी अंक कहते हैं। क्योंकि यूरोप वालों ने इन्हें अरबी जाति से लिखा है। कैसे लिखा है इन्हें? अरबी जाति से लिखा है। लेकिन अरब वालों ने इन्हें हिंदुस्तानियों से सीखा था। अब क्या कह रहे हैं वो वापस से कि इन अरब वासी थे जो थे, उन्होंने किससे सीखा था इन्हें? हिंदुस्तानियों से। इसलिए इन्हें हिंदुस्तानी अंक कहना ज़्यादा उचित होगा। क्या कहना उचित होगा? हिंदुस्तानी अंक कहना ज़्यादा उचित होगा। अभी पत्र यहाँ पर खत्म हो गया। अंत में क्या लिखा उन्होंने? तुम्हारा पिता जवाहरलाल नेहरू, क्योंकि उन्होंने अपनी पुत्री को लिखा है, इसलिए उन्होंने क्या कहा? तुम्हारा पिता। अब शब्दार्थ देखो, हाँक लगाना यानी पुकारना, बयान यानी कथन, जमुला यानी कहावत, खाका मतलब नक्शा या चित्र को बोलते हैं, रिवाज मतलब रीति या परंपरा, वर्णमाला वर्णों का क्रमबद्ध समूह, भाट राजाओं का यशोगान करने वाली एक जाति, जो राजा राजा जो राजा रहते थे उनके यहाँ गाकर क्या करते थे? उनके यशोगान करते थे, उनकी तारीफ़ की जाती थी। मार्के की बात मतलब महत्वपूर्ण बात, रोज़गार मतलब वृत्ति या पेशा, प्रोफेशन जिसको बोलते हैं, धंधा पानी। तुकबंदी यानी तुकांत पद्य रचना, ख्याल मतलब स्मरण या याद, छंद मतलब मात्रा की गणना के अनुसार बना पद्य बंध, मुल्क मतलब देश। तो ये हमारा पाठ कंप्लीट हो गया है। इसका अभ्यास हम अगली कक्षा में करेंगे। आज की कक्षा को मैं यही समाप्त करती हूँ। फिर मिलेंगे अगली कक्षा में।